एक सत्रह साल की बच्ची को पहले भागलपुर से पूर्णिया में ऑर्केस्ट्रा वाले तीस हजार रुपए में खरीद कर ले जाते हैं। उसी लड़की को पूर्णिया से मोतिहारी फिर से खरीद कर ऑर्केस्ट्रा में नचवाने के लिए ले जाया जाता है। उसी लड़की को मोतिहारी से मुजफ्फरपुर फिर भेज दिया जाता है और फिर से उसको बेचा जाता है। एक सत्रह साल की लड़की को तीन बार खरीदा और तीन बार बेचा जाता है और उस लड़की का रेट इस बात पर तय हो रहा था कि वो ठुमका कितना अच्छा लगा सकती है। ये लड़की भागलपुर की रहने वाली है, उम्र मात्र सत्रह साल है, मतलब कि लीगली वो नाबालिग है। और एक नाबालिग लड़की की पूरी कहानी जब आपको सुनाएंगे तब आपका रोंगटा खड़ा हो जाएगा। एक लड़की जो दिसंबर महीने में 2022 साल में अपने घर से गुस्सा होकर निकल गई थी, भागलपुर की रहने वाली है। भागलपुर के स्टेशन पर बैठकर ये सोच रही थी कि उसको क्या करना चाहिए। गुस्सा आया था, उसने घर छोड़ दिया था और स्टेशन पर पहुंचने के बाद उसको समझ नहीं आ रहा था कि उसको अपने जीवन के साथ क्या करना है। वो सोच रही थी कि घर लौट जाएं, वो सोच रही थी कि घर नहीं जाएंगे और अचानक उसकी आंख बंद हो जाती है। और जब उसकी आंख बंद होती है तब जब सुबह उसकी आंख खुलती है तो वो अपने आप को एक कमरे में पाती है और उसके बाद उसको तीन बार बेचा जाता है और तीन बार खरीदा जाता है। वो लड़की प-, भागलपुर से पहले पूर्णिया जाती है, पूर्णिया से मोतिहारी, मोतिहारी से मुजफ्फरपुर, और वो अलग-अलग ऑर्केस्ट्रा वालों के हाथों बिक रही थी, अलग-अलग जगह पर जाकर नाच रही थी। उसका यौन शोषण हो रहा था और उसके साथ ना जाने कितना अत्याचार किया गया। पूरी कहानी आपको बताएंगे और बताएंगे कि आखिर कैसे उस लड़की को पुलिस ने बरामद कर लिया, सकुशल उसको घर भेज दिया जाएगा, लेकिन जो उसके साथ हुआ वो आपको जानना बहुत जरूरी है। लेकिन उससे पहले नमस्कार स्वीकार करिए, मेरा नाम प्रशांत राय है। ये वीडियो कान्हा सेल्स के द्वारा प्रायोजित है। कान्हा सेल्स बिहार का एक ऐसा फर्नीचर का ब्रांड है जो बहुत ही कम पैसे में आपको सब बहुत अच्छा फर्नीचर देता है। इनके पास पैकेज होता है, अगर आप पचास हजार रुपए वाला पैकेज लेंगे तो आपको पलंग, सोफा, ड्रेसिंग के साथ साथ बारह और फर्नीचर मिलेगा। अगर आप अठहत्तर हजार वाला पैकेज लेंगे तो पलंग, सोफा और ड्रेसिंग के साथ साथ आपको फ्रिज, वॉशिंग मशीन और कूलर मिलेगा। इनकी सबसे अच्छी बात यह है कि उत्तर प्रदेश, बिहार और झारखंड के 100 किलोमीटर के रेडियस में ये लोग फ्री ऑफ कॉस्ट डिलीवरी करते हैं। इनका दाम इसीलिए कम है और प्रोडक्ट इसीलिए अच्छा है क्योंकि इनके पास अपना मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है। नंबर पर, स्क्रीन पर नंबर दिख रहा है, फोन करिए और अपने घर पर फर्नीचर मंगा लीजिए। अब लौटते हैं उस नाबालिग लड़की के कहानी पर। एक लड़की जिसकी उम्र सत्रह साल है, भागलपुर की रहने वाली है, वो दिसंबर 2022 में अपने घर वालों से नाराज होकर स्टेशन पर जाकर बैठ जाती है। वो टेंशन में होती है कि उसको क्या करना चाहिए। कभी उसको लग रहा था कि हमको घर लौट जाना चाहिए, कभी उसको लग रहा था कि घर वापस नहीं जाएंगे क्योंकि नाराज होकर आए हैं। और अचानक उसकी आंख बंद होती है और जब सुबह वो उठती है तब वो अपने आप को एक कमरे में पाती है।
उसको मालूम पड़ता है कि उसका अपहरण कर लिया गया है और उसके दो तीन दिनों के बाद उस लड़की को तीस हजार रुपए में पूर्णिया का एक ऑर्केस्ट्रा वाला जो लड़कियों को नचाता है खरीद लेता है। अब जब उस लड़की को वो खरीदता है तो उसके साथ अत्याचार करता है, यौन शोषण की जाती है, उसको मारा पीटा जाता है और उसके बाद उसको अलग-अलग प्रोग्राम में नचवाया जाता है। पूर्णिया के बाद एक मोतिहारी का ऑर्केस्ट्रा वाला उस लड़की को फिर से पूर्णिया के उस ऑर्केस्ट्रा वाला से खरीदता है। उसके बाद वो लड़की मोतिहारी में स्टेज शो करती है, वहां पर भी उसके साथ अत्याचार होता है, वहां पर भी उसका यौन शोषण होता है और उसके बाद वो मोतिहारी का ऑर्केस्ट्रा वाला उस लड़की को मुजफ्फरपुर भेज देता है। मुजफ्फरपुर में भी उसको कैद करके रखा गया था और मुजफ्फरपुर में जब वो थी तब उसने 112 नंबर पे फोन किया। पुलिस वाले 15 मिनट में पहुंचते हैं, लड़की बरामद हो जाती है और बरामद होने के बाद जब उसको थाने में लाया जाता है तब वो लड़की अपनी पूरी का दास्तान सुनाती है। वो बताती है कि कैसे वो घर वालों से नाराज होकर भागलपुर स्टेशन पर गई थी। भागलपुर स्टेशन पर जाने के बाद उसका दिमाग काम नहीं कर रहा था कि उसको घर लौटना चाहिए या फिर यहीं रहना चाहिए। इतनी देर में वो बेहोश हो जाती है और उसकी आंख खुलती है एक कमरे में। फिर पूर्णिया, पूर्णिया से मोतिहारी, मोतिहारी से मुजफ्फरपुर, वो सारी कहानी सुनाती है और बताती है कि कैसे उसका यौन शोषण हुआ, कैसे उसको प्रताड़ित किया गया और थानेदार साहब चुपचाप बैठकर ये सब सुन रहे थे। थानेदार साहब पूछते हैं कि जब तुम प्रोग्राम करने जाती थी तब वहां पर शोरगुल क्यों नहीं करती थी, तब वहां हल्ला क्यों नहीं करती थी, क्योंकि वहां पर जो लोग होते वो तुमको बचा लेते। लड़की कहती है हर प्रोग्राम से पहले हमको इतना मारा जाता था कि हम बता नहीं सकते हैं। हमको ये कहकर भेजा जाता था कि अगर आप प्रोग्राम के वक्त चिल्लाएंगी तो आपको गोली मार दिया जाएगा, बाहर बंदूक लिए लोग खड़े हैं और इसीलिए हम इतना डर जाते थे कि हम कुछ भी नहीं करते थे। और जब भी हमको प्रोग्राम के लिए भेजा जाता था तब हमको ये कहा जाता था कि तुमको मार दिया जाएगा। लड़की बरामद हो गई है, लेकिन लड़की की कहानी जो भी सुन रहा है सिहर जा रहा है। एक 17 साल की लड़की को 3 बार बेचा गया, 3 बार खरीदा गया, यौन शोषण हुआ, प्रताड़ित किया गया, बलात्कार किया गया, परेशान किया गया, मारने की धमकी दी गई और वो 17 साल की लड़की ये सब कुछ सह रही थी। बाकी बिहार पुलिस का धन्यवाद जो आपने लड़की के फोन पर त्वरित उत्तर दिया। 15 मिनट में आप मुजफ्फरपुर के उस जगह पर पहुंच गए जहां से लड़की ने फोन किया। आपने अच्छा काम किया और अच्छा काम करते रहना चाहिए। बाकी उस लड़की के लिए संदेश ये कि आप घर से मत भागिए। कोई भी लड़का या लड़की घर वालों से नाराज होकर कहीं भाग नहीं सकता है और अगर भागता है तो उसके साथ गलत ही होता है। आपकी प्रतिक्रिया क्या है कमेंट बॉक्स में बताइएगा। धन्यवाद।